Guys welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको सभी इंडेक्सेस के यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर बता दिया था। Then हमने आपको बता दिया था कि निफ्टी हमारे ऑल टाइम हाई के पास है, अगर ये लेवल हमारा ब्रेक हुआ तो then ये आज यहाँ पर न्यू हाई हमारा लग सकता है। और आपको पता है कि ऑल टाइम हाई के पास यहाँ पर कंसोलिडेट होने के बाद मार्केट ने यहाँ से 80 पॉइंट हमारे यहाँ से अप साइड थी। Then bank nifty में भी हमने आपको रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन और finnifty में भी हमने आपको रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन ये बता दी थी। Then bank nifty में हमने आपको इवनिंग स्टार candlestick pattern यहाँ पर आप बताया था और उसके बाद आप देख सकते हैं कि निफ्टी ने भी अपने अपना ऑल टाइम हाई को यहाँ से ब्रेक किया था। और bank nifty में भी हमने आपको बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न बताया था और उसके बाद देख सकते हैं कि 80 पॉइंट डाउन थी। यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप यहाँ पर आप मंडे को bankex में कैसे ट्रेड करके चलेंगे, क्योंकि हमारी मंडे को bankex की और मिड कैप की वीकली expiry होती है। अगर आपने अभी तक मिड कैप की वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, हमने वहाँ पर उसके इंपॉर्टेंट लेवल्स आपके बता दिए हैं। तो ये हमारा bankex का 30 मिनट का चार्ट है और आप हम यहाँ पर आपको अब डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम पर जाकर बताएंगे कि मार्केट हमारी किस तरीके से ट्रेड करने वाली है, यानी वीकली टाइम फ्रेम पर हमारा क्या बना है, डेली टाइम फ्रेम पर हमारा क्या इंडिकेशन आ रहे हैं मार्केट के, और हमारे लेवल्स के बारे में हम फिर जानेंगे कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट हमारे क्या निकल कर आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं इस थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम की। तो थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर आप देख सकते हैं कि ये हमारा यहाँ से एक चैनल ड्रॉ हो रहा है, हमारा bankex जो है इसी के बीच में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो ये हमारा शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड है, यानी अगर मंडे को आप इंट्राडे में जब ट्रेड करेंगे तो इस चैनल का आप अच्छे से यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि अगर मार्केट इसके बीच में यहाँ पर ओपन होती है तो आपको यहाँ से अपसाइड, यहाँ पर आप अगर इसका ब्रेक अपसाइड हुआ तो आप यहाँ पर ट्रेड अपनी सी साइड बनाकर चलेंगे। अगर कंसोलिडेट होने के बाद या फिर फ्लैट ओपन होने के बाद अगर इस ट्रेंड लाइन का डाउन साइड से ब्रेक करती है तो then आपको यहाँ से अपनी पी साइड पोजीशन आप बनाकर यहाँ पर चलेंगे। और अभी हम आपको अपने रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में भी यहाँ पर बताएंगे। तो ये चैनल आप अपने चार्ट पर ड्रॉ कर लीजिएगा क्योंकि इंट्राडे में ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। अब चलते हैं अपने यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम। तो अगर आप इसके bankex के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जितने भी हमारे ये फाइव कैंडल्स हमारी बनी हुई है, ये सभी हमारी बियरिश कैंडल्स हमारे यहाँ पे शो हो रही हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारी जो ये कैंडल थी ये भी हमारा hanging man candlestick pattern था। ये हमारा इवनिंग स्टार यहाँ पर कैंडल स्टिक पैटर्न है, या इसको डोजी कैंडल स्टिक पैटर्न भी यहाँ पर बोल सकते हैं। और ये जो इस वीक हमारा बना है ये भी hanging man candlestick pattern है। तो मार्केट में कुछ यहाँ पर हमारा बड़ा होने वाला है, या तो मार्केट हमारी अपसाइड जाएगी या फिर वो यहाँ से हमारी काफ़ी ज़्यादा मार्केट में सेलिंग नज़र आएगी।
यानी अगर यहाँ से सेलिंग नज़र आती भी है तो आपके लिए जो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा वो 51,000 यहाँ पर रहेगा। और आप देख सकते हैं कि इस टाइम यहाँ पर मार्केट ऑलमोस्ट हमारे 54,000 के आसपास यहाँ पर ट्रेड कर रही है। 3,000 के नीचे यहाँ पर डाउन साइड bankex हमारा होल्ड होना स्टार्ट हो जाता है तो देन आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सेलिंग देखने को मिलेगी। और आपको पता ही है कि हमारी जो फ्राइडे को मार्केट यहाँ पर थी, हमारा निफ्टी अपसाइड था हमारा, बट यहाँ पर हमारा जो fin nifty था और हमारी जो यहाँ पर bank nifty थी वो हमारी सिर्फ यहाँ पर ओवरऑल थोड़ी सी यहाँ पर कंसोलिडेट थी, थोड़ा ही सी यहाँ पर मूव था, लेकिन निफ्टी ने यहाँ पर हमारे सारे रिकॉर्ड तोड़ के मार्केट यहाँ से अपसाइड निफ्टी जा चुकी है, लेकिन bank nifty में बिल्कुल भी मूव नहीं है। तो यहाँ पर हमारी सेलिंग आ सकती है क्योंकि ये पैटर्न्स भी हमारे जितने बने हैं ये सभी के सभी हमारे बियरिश candlestick pattern है और मार्केट जब इस तरीके से कंसोलिडेट होती है तो मार्केट में एक बड़ा मूव आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर इसके डेली टाइम फ्रेम की भी बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर भी हमारा ये एक यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो रही है, इसे भी आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ये आप यहाँ देख सकते हैं। तो जब तक इस ट्रेंड लाइन के अपसाइड यहाँ पर हमारा bankex होल्ड नहीं होता है तब तक आपको यहाँ पर सी साइड नहीं जाना है। यानी जब ये हमारा 54,000 के अपसाइड यहाँ पर होल्ड होना स्टार्ट हो जाता है अगर मंडे को, तो देन आपके लिए सबसे जो फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा 54,000 यहाँ पर 500 आपके लिए निकल कर आएगा। यानी अगर 54,000 के अपसाइड होल्ड हो जाता है तो देन 500 पॉइंट का आपको मूव यहाँ पर अपसाइड नजर आ सकता है हमारा bankex में। लेकिन अगर वो इसी ट्रेंड लाइन का यहाँ से रजिस्टेंस ले लेता है तो देन आपको फिर से जो हमारा सपोर्ट निकल कर आएगा ये वो 53,200 का निकल कर आएगा। यानी 500 पॉइंट का मूव आपको bankex में यहाँ पर मंडे को देखने को मिल सकता है, अपसाइड भी और डाउन साइड भी। तो जो लेवल हम अभी आपको बताएंगे उन लेवल्स पर आप अपनी नज़र बना के रखिएगा, उसके हिसाब से आप अपनी ट्रेड को लेकर यहाँ पर चलेंगे। तो चलिए फिर अब अपने लेवल्स के बारे में बात करते हैं, यानी अपने रजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में हम जानते हैं। हमारे लिए जो यहाँ पर फर्स्ट रजिस्टेंस निकल कर आएगा वो हमारा रहेगा 54,000 यहाँ पर 500 का, और उसके बाद 54,000 यहाँ पर 330 का, और देन यहाँ पर 54,500 का, और उसके बाद यहाँ पर 54,000 यहाँ पर 800 का। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर रजिस्टेंस के लेवल काम करने वाले हैं। और हमारे लिए जो यहाँ पर सपोर्ट निकल कर आएगा वो रहेगा 53,685 का, देन 53,421 का, और उसके बाद 53,201 का। ये आपके लिए हमारे इंपॉर्टेंट bankex के निकल कर आएंगे। तो आपको अब ट्रेड हमने यहाँ पर बताई दी है कि आपको यहाँ पर किस तरीके से लेनी है। यानी 54,000 के अपसाइड अगर यहाँ पर होल्ड होना स्टार्ट हो जाती है तो देन आपको यहाँ पर एक मूव देख सकता है, यानी 300 पॉइंट का आपको डायरेक्ट यहाँ पर मूव नजर आएगा। अगर इसके अपसाइड फिर से होल्ड हो जाती है तो देन अगेन आपको यहाँ से 200 पॉइंट का मूव अपसाइड आपके लिए नजर आएगा। और ये जो चैनल था इसके बारे में हमने आपको अच्छे से यहाँ से एक्सप्लेन आपको कर ही दिया है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनेगा वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देंगे। Thank you.